अधिक रहेंगे परिश्रम, फिर भी लाभ होगा कम। मनुष्य जीवन में संकट आते हैं, आपकी शक्ति एवं जीत देखने के लिए संकट आते हैं। शनि महाराज के अत्यंत परिश्रमी राशि के रूप में मकर राशि की विशेष पहचान है। मकर राशि की सबसे बड़ी विशेषता है कि शांति से परिश्रम करना और आने वाले संकटों का सामना भी शांति से ही करना। वह शक्ति आप में होती है, उस कारण संकट आपसे मिलने आते हैं। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम नवंबर 2022 महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले उपाय बताऊंगी। वीडियो अंत तक देखें। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो कमेंट सेक्शन में लिखें जय ज्योतिष। एक छोटा सा निवेदन है, कृपया फ़ोन कॉल न करें, व्हाट्सएप पर मैसेज करें या कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट या आपके सवाल आप लिख सकते हैं। मैं जवाब देने का पूरा प्रयास करूंगी। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी की स्थिति को देखना अत्यंत आवश्यक होता है। मकर राशि के स्वामी शनि महाराज राशि में ही विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि वहाँ वे पंच महापुरुष योगों में से एक शश राजयोग का निर्माण कर रहे हैं, जिस कारण आपका व्यक्तित्व अत्यंत गंभीर एवं प्रगल्भ हुआ है। साढ़े साती में मनुष्य विभिन्न प्रकार के अनुभवों से संपन्न होता है। हमारे समाज में साढ़े साती को लेकर कई भ्रांतियां फैली हुई है, लेकिन शनि महाराज की साढ़े साती आपको प्रगल्भ बनाने के लिए आती है। मकर जातक इस अवधि में बड़े प्रगल्भ हुए हैं। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए पुनश्च शनि महाराज ही महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि वे आपके द्वितीयेश भी हैं। वर्तमान स्थिति में वे आपके राशि में ही विराजमान है। परिणाम स्वरूप धन प्राप्त करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए, किस दिशा में परिश्रम करना चाहिए, इस विचार के साथ आपका दिन शुरू होता है। उसके अनुसार आप योजना भी बनाते हो, जिस कारण स्वाभाविक रूप से धन प्राप्ति के अवसर आपको प्राप्त होते हैं।
परिवार में किसी कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है। आपकी वाणी अधिक प्रगल्भ होगी। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से यह महीना आपके लिए लाभकारी रहेगा, उसका उपयोग कीजिए। पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो परिश्रमेश गुरु महाराज की स्थिति आपके लिए महत्वपूर्ण होती है। वे आपके परिश्रम स्थान में विराजमान है, लेकिन कुंडली का तृतीय स्थान होने के कारण प्राकृतिक शुभ ग्रह गुरु महाराज को वह अच्छा नहीं लगता है। मकर राशि के लिए गुरु महाराज व्ययेश और परिश्रमेश होने के कारण अकारक माने जाते हैं। परिणाम स्वरूप इस अवधि में आपको बड़ा परिश्रम करना पड़ेगा। यात्रा के योग निर्माण होंगे, विदेश जाने के योग भी निर्माण होंगे। कई बार क्या होता है कि विदेश जाना अत्यंत शुभ बात मानी जाती है, लेकिन जब ज्योतिष की निर्मित हुई उस समय काल में ऋषि मुनियों की दृष्टि से विदेश जाना अर्थात देश निकाला की शिक्षा होती है, क्योंकि तब ऐसी शिक्षा होने पर ही व्यक्ति को अपना घर, अपना राज्य छोड़ना पड़ता था। यह गुरु महाराज के नकारात्मक फल से आप विदेश जा सकते हैं, लेकिन आज के आधुनिक समय काल में हम उससे शुभ चीज मानते हैं। इसे ही हम कालाय तस्मै नमः ऐसा कह सकते हैं। काल के अनुसार मनुष्य बदलता है, उसका भी यह एक छोटा सा हिस्सा है। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो चतुर्थेश मंगल देव आपके षष्ठ स्थान में विराजमान है। चतुर्थ स्थान में राहु और हर्षल जैसे ग्रह विराजमान हैं। साथ ही चतुर्थ स्थान पर रवि, बुध, शुक्र, केतु इन ग्रहों की एक ही समय पर दृष्टि है। यह योग वास्तु या वाहन के लिए उचित नहीं रहेगा। ऐसी अशुभ स्थिति में आप किसी भी प्रकार की जल्दबाजी करते हो तो उसमें लाभ की अपेक्षा नुकसान होने की संभावना अधिक रहेगी, अर्थात वह नुकसान बाद में पता चलेगा। इसीलिए थोड़ी प्रतीक्षा करना आपके लिए उचित रहेगा। शिक्षा, इष्टदेव का सहयोग, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो फार्मेसी क्षेत्र के छात्रों के लिए अर्थशास्त्र, टेलीकम्युनिकेशन, मार्केटिंग, मीडिया क्षेत्र के छात्रों के लिए यह महीना अत्यंत शुभदायी कहा जा सकता है। आप परिश्रम पूर्वक अध्ययन करेंगे, उसमें सफलता प्राप्त करेंगे और उससे आपको आगे नए अवसर मिलेंगे। अध्ययन करते समय आगे के पढ़ाई के लिए आपको विदेश जाने के अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं। उसके लिए स्कॉलरशिप भी मिल सकती है, जिस कारण शिक्षा के दृष्टि से यह समय काल अत्यंत लाभकारी कहा जा सकता है। इष्टदेव के आशीर्वाद आपको प्राप्त होंगे। इस समय काल में मुख्य रूप से आयोजित विवाह करने वाले युवक युवतियों को अच्छा जीवन साथी मिल सकता है, इसलिए उस दृष्टि से भी उन्होंने प्रयास करने चाहिए।
Please like, share and subscribe the channel.
और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना मकर जातकों के लिए थोड़ा परेशानी से भरा रह सकता है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना, वाहन सावधानी से चलाना आपके लिए आवश्यक रहेगा। साथ ही शत्रु और प्रतिस्पर्धियों की गतियों, गतिविधियों को नज़रअंदाज करना उचित नहीं रहेगा। उस दृष्टि से भी आपको थोड़ा जागरूक रहना पड़ेगा, क्योंकि आप अपने काम में व्यस्त रहेंगे, शत्रु आपको नुकसान पहुंचाएंगे, इसलिए उस दृष्टि से थोड़ा जागरूक रहे, यह सलाह आपको दी जाती है। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों को इन दोनों मोर्चों पर बड़ी सफलता प्राप्त होगी। उन्नति के अवसर निर्माण होंगे। नौकरी करने वाले जातकों को पदोन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। व्यावसायिक जातकों को व्यवसाय वृद्धि के अवसर प्राप्त होंगे, इसलिए इस लाभकारी अवधि का पूरा उपयोग कीजिए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण होने वाले हैं। पंच महापुरुष योगों में से दो मुख्य राजयोग आपकी कुंडली में गोचर द्वारा निर्माण हुए हैं। राशि में निर्माण होने वाला शश योग और दशम स्थान में शुक्र ग्रह द्वारा निर्माण होने वाला मालव्य योग, यह दो महत्वपूर्ण योग है। साथ ही बुध शुक्र द्वारा दशम स्थान में निर्माण होने वाला लक्ष्मी नारायण, रवि बुध का बुधादित्य योग, ऐसे कई शुभ योग आपके लिए निर्माण हुए हैं। लेकिन बुध और शुक्र दोनों अस्त होने के कारण प्रभाव में थोड़ा बदलाव हो सकता है। सत्रह नवंबर को शुक्र और उनतीस नवंबर को बुध का ग्रह का उदय होगा। ग्रह अस्त होने के कारण राजयोग निर्माण होने के बाद भी उनका पूरा फल नहीं मिलेगा। अन्यथा त्रिकोण और केंद्र के स्वामी अर्थात नवमेश और दशमेश या धर्म और कर्म स्थान के अधिपति का गठबंधन बड़ा ही लाभकारी माना जाता है। लेकिन यह दोनों ग्रह अस्त होने के कारण वे संपूर्ण फल प्रदान कर नहीं सकेंगे, लेकिन लाभ अवश्य होगा।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लाभेश लाभ स्थान से अष्टम स्थान में, और शत्रु राशि में विराजमान है। फिर भी राशि स्वामी की स्थिति को देखा जाए या दशम स्थान के ग्रहों की स्थिति को देखा जाए तो इस महीने आप अधिक कर्म करने वाले हो, बड़ा परिश्रम करने वाले हो, जिस कारण आने वाले समय में आपके लिए लाभ के शुभ अवसर निर्माण होंगे। वैसे भी परिश्रम कभी व्यर्थ नहीं जाते, आज नहीं तो कल उनका लाभ अवश्य मिलता है, इस बात को ध्यान में लीजिए। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए परदेश गमन के शुभ अवसर निर्माण होना, विदेश में स्थित जातकों को उन्नति के अवसर प्राप्त होना, सौख्य प्राप्त होना, ऐसी शुभ चीजें निर्माण होगी। मनुष्य जीवन को खर्च लागू होते हैं, उन्हें करना ही पड़ता है। इस बात को ध्यान में लेकर आपने प्रसन्नता से खर्च करना चाहिए, क्योंकि हम उचित खर्च करते हैं तो कहीं न कहीं हमारी जिम्मेदारियों को पूर्ण करते हैं। एक और विशेष बात है कि खर्च के धन स्थान में आपका व्यक्तित्व आता है, अर्थात जिस समय आप खर्च करते हैं, जिम्मेदारियां पूर्ण करते हैं, तो आपका व्यक्तित्व प्रगल्भ होता है। उसमें आपकी राशि की सीख है कि उचित कर्म करें, अपनी जिम्मेदारियों को पूर्ण करें। ऐसा करने पर शनि महाराज आपको दोनों हाथों से आशीर्वाद पर प्रदान करने के लिए सदैव तैयार रहते हैं। हर दिन किसी के लिए भी समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए अत्यंत शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। इस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित करती है। उस दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए एक, दस और ग्यारह नवंबर यह दिन शुभ रहेंगे, तो नौ, अठारह और सत्ताईस यह दिन अशुभ रहेंगे। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपायों को बताया गया है। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार इस महीने के उपायों का विचार करें तो नवंबर महीने की ग्रह स्थिति को देखते हुए थोड़े अलग उपाय मैं आपको बताती हूँ। रामचरितमानस में कुछ ऐसे दोहे हैं जो हमारे जीवन के लिए, जीवन के प्रश्नों के लिए, इच्छा पूर्ति के लिए, भय नष्ट करने के लिए, बीमारी दूर करने के लिए, अर्थ प्राप्ति के लिए, शिक्षा के लिए उपयुक्त माने जाते हैं। यह सब दोहे यदि मैं आपको दूँ तो वे आपको कठिन लगने की संभावना है, इसीलिए राशि के अनुसार एक एक दोहा देती हूँ।
लेकिन अन्य राशियों के दोहे भी आप पठन करते हैं तो चलेगा। इस दोहे का पठन पहले दिन 108 बार करना है और उसके बाद प्रतिदिन कम से कम 11 बार आपने पठन करना है, क्योंकि नवंबर महीने में कई ग्रहों का गोचर बदलने वाला है। इसीलिए ग्रहों की तुलना में श्री प्रभु रामचंद्र जी के दोहों का जब हम पठन करते हैं तो उसके शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से आपके संकट कम होंगे। उस अनुसार मकर जातकों के लिए बयरून कर काहू सन कोई, बयरून कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई, राम प्रताप विषमता खोई। यह दोहा सूचित किया जाता है। जैसा मैंने पहले कहा, उस पद्धति के अनुसार आपने पठन करना है, उसके आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए नवंबर महीना कैसा रहेगा यह समझने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो कमेंट कीजिए। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।